चंडिगर से कोरोना को लेकर एक दराद देने वाली तस्वीर सामने आई है जहां पर आपको बता दे कि एक युवक जो की कोरोना संक्रमान से रिकावर होकर पहुंचा था उसके स्वागत के लिए लोग इकठा हो गए और उन्होंने जमकर सोशल डिस्टैंसिंग की धज्या कोड़ आई है कि को अब करोना को हराया जा सके इसके लिए लोगों को लगतार जागरुप किया जा रहा है लेकिने से भी चंडिगर से एक ऐसी तस्वीर साम्याई जिसने स्वास्ते विभार के चुंता बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी दरसल बैंड बाजे और मालाओं के साथ जिस यूवक का स्वागत किया जा रहा है वो कोरोना को मात देकर लोटा है यूवक की आने की खुशे में परिवार और आजपडोस के लोगों ने जम कर नियमों की धज्य उड़ाए दस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि ना तो किसी ने मास्क लगाया है और ना ही कोई सोचल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहा है इन लोगों को ना तो कॉरोना का खौफ है ना ही सरकारी आदेशों का ध्यान बसेने तो खुशी है कि इनके जानने वाला कॉरोना को हरा कर अपने घर लोटा इन लोगों को ये समझने की जरूरत है कि कॉरोना कब कहां दस्तक दे दे ये कहां नहीं जा सकता दस्वीरें वाकई हिरान करती है क्योंकि एक और जहां परश्यासन कुरोना को लेकर लगातार लोगों को जागरूप कर रहा है वहीं ऐसे मामले सामने आना चिंता का विशे है वहीं सवाल ये भी उड़ता है कि अगर लोग ऐसे नियमों को ताग परकर सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क नहीं लगाएंगे तो कोरोना को कैसे हराया जाएगा परश्यासन लगतार कोशिश कर रहा है कि कोरोना संकर्मन को रोका जाए लेकिन अगर लोग ऐसे ही लापरवाही बरत्ते नजर आए तो जाहिर तौर पर डेश को कोरोना से निकलने में काफी समय लग जाएगा